Hi friends, welcome to my channel. आज हम बनाएँगे गाजर का हलवा, एकदम tasty और डिलीशियस। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने सब गाजरों को पूरा खीस के रख दिया है, फ्रूट प्रोसेसर में किया है मैंने ये। आप चाहे तो वो हाथ से करने वाला रहता है ना, उसमें भी कर सकते हो। तो यहाँ पर ये गाजर को मैंने पहले पतीले में डाला था, फिर जैसे उसका मॉइस्चर थोड़ा कम हुआ तो मैंने इसको कढ़ाई में डाल दिया है। अब ये कढ़ाई में डाल के मैंने उसके अंदर दूध डाल दिया है। दूध डाल के ना उसको पूरा दूध के अंदर हम पकने देंगे गाजर को। अच्छे से गाजर को ये दूध जब गाजर ऑब्ज़र्व कर लेंगे उसके बाद इसमें हम सब जो डालना है वो डालेंगे। बट पहले तो हमें इसे ऐसे ही चलाते रहना है, इसे छोड़ना नहीं है, नहीं तो जल सकता है नीचे। और ये प्रोसेसर मैं स्लो गैस पर ही कर रही हूँ, भले तो थोड़ा टाइम जाएगा बट अच्छा रिजल्ट आएगा। ये देखिए जैसे ही दूध थोड़ा सा सूख गया है, मैंने इसके अंदर डाल दी है शक्कर। शुगर डालने के बाद अभी इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से मिक्स कर देंगे। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप मेरी चैनल में नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट करना ना भूलें। और अब जैसे ही शुगर और मिल्क ऑब्ज़र्व होने के बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ खोया। ये खोया वही है जिससे मैंने घी बनाया था और घी के बाद जो बचता है ना खुरचनी, इसी से मैं आज ये गाजर का हलवा बना रही हूँ। बट फ्रेंड्स यकीन मानिए इतना tasty रिजल्ट आएगा ना कि आप अभी ये जो मावा निकलता है ना दूध बना, सॉरी घी बनाने के टाइम पे जो खुरचन निकलता है उससे ना आप ये हलवों में ही यूज़ करेंगे। इसका इतने वैसे भी हम मिल्क केक इसका ही बना देते हैं, तो इसे ही हम इसे रीयूज़ कर सकते हैं गाजर के हलवे में, मा, मावे के रिप्लेसमेंट में। बहुत tasty रिज़ल्ट आता है। अब उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ ड्राई फ्रूट्स। ये देखिए बारीक चॉप किए हुए आमंड, वो सब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। ये मेरा गाजर का हलवा बन कर के रेडी है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में मुझे बताएँ और मेरी चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ये देखिए एकदम फटाफट से इजी और एकदम tasty गाजर गाजर का हलवा बन करके रेडी है। और एक बार ट्राई करना तो बनता है, सर्दियाँ चल रही है तो गाजर का हलवा तो बनता है हर घर में। तो मेरी तरीके से मेरी रेसिपी बना करके ज़रूर देखिए। अब यहाँ पर लास्ट में मैं इलायची पाउडर डाल रही हूँ। ये मैंने चार पाँच इलायची कूट ली है और उसको मैं डाल रही हूँ। ज़्यादा वो मुँह में आती है तो बच्चों को नहीं पसंद करते बच्चे, तो इसीलिए थोड़ा अच्छे से मैंने उसको अभी लास्ट में हम घी डाल देंगे और हमारा गाजर का हलवा रेडी है।